अगर आपको मेरा यह वीडियो पेसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली और फ्रेंस को मेरे चैनल के बारे में प्रण शुब वास्तु चैनल मेरा एक प्रयास है वास्तु शास्त के ग्यान को सरर और आसान शुब्द में आप तक पहुचाने का अगर वास्तु शास से इस सब्जेक में आप नए हो और सब्जेक को स्टेप बेस समझना चाते हो तो डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिये गए हुए मेरे प्लेइलिस्ट को फॉलो कीजिए पिस मिरर एक ऐसी चीज है जो हर घर में पाई जाती है, हर घर की जरुरत होती है मिरर से आपके घर में दोनों positive और negative प्रभाव पड़ सकते हैं इसलिए ये जरूरी है कि मिरर का placement सही दिशा में हो ताकि आपको maximum positive प्रभाव मिल सके तो इस वीडियो में हम जाने के कि वासुशा सके अनुसार मिरर के लिए सही दिशाय कौन सी है और मिरर रगते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना है चिली शुरुवात करते हैं मिरर के लिए सही दिशाय चान कर फिस हम यह चानते हैं कि mirror पर जब रोश्णी पड़ती है तो वह reflect हो जाती है उसी तरह से जब mirror पर energies पड़ते हैं तो वे भी reflect हो जाते हैं चाहे वह energies negative हो या positive हो इसलिए हमें mirror को ऐसे place करना चाहिए कि घर में आने वाली negative energies घर में रुके नहीं बल्कि घर के भार reflect हो जाए फिस लैसे मैंने अपने कई videos में explain किया है वासु शास्ते के अनुसार North, North, East और East से हमें positive energies मिलते हैं और South, Southwest और West से हमें negative energies मिलते हैं नहीं कारण है कि mirror को हमें इस तरह से place करना है कि South, Southwest और West से आने वाली negative energies हमारे घर के भार reflect हो जाए इसलिए mirror price करने के लिए अनुकूल दिशाय है North, North East और East के इससे घर में आने मरी negative energies घर के भार reflect हो जाती है और घर में positive energies बनी रहती है अब हमने जान लिया कि mirror रखने के लिए सही दिशाय कौन सी है अब हम mirror रखते समय हमें किन बातों का ध्यान रखता है यह जान लेते हैं प्रस mirror को कभी भी आपके घर के main door के exact सामने नहीं होना चाहिए इससे घर में आने वारे energies घर के भार reflect हो जाती है फुल लेंथ mirror को आपको floor से at least 2-5 feet उपर place करना है अगर आपके घर में छोटा सा mirror है तो उस mirror को at least floor से 4-5 feet उपर place करना है आपको दो mirrors को आपने सामने रखने से avoid करना है बच्चों को कभी भी mirror के exact सामने बैट कर पढ़ाई नहीं करना चाहिए इससे उनका workload बढ़ सकता है प्रेस बैट के ऊपर ceiling पर कभी भी mirror नहीं होना चाहिए और बैट के headboard पर भी कभी भी mirror नहीं होना चाहिए सोते समय आपके body का reflection कभी भी mirror में नहीं आना चाहिए इससे head problems होने की possibility होती है अगर आपके घर में ऐसा है तो उस mirror को सोते समय आपको paper या फिर कपड़े से cover कर देना चाहिए प्रेस अगर आपके घर में कोई पूराना mirror है जिसमें अभी आपका image clearly नहीं दिखाई देता है तो हो सके तो ऐसे mirror को आप change कर दीजिए आपको घर में तूटे हुए mirrors रखने से avoid करना है mirror के लिए आपको और और irregular shapes को भी avoid करना है mirror को हमेशा आपको clean और clear रखना है प्रेस mirrors को कई बार वासू remedies के लिए भी use किया जाता है पर ये आपको एक proper वासू consultant के guidance में ही करना है नई तो इनके कभी कभी negative effects भी हो सकते है ये कुछ simple वासू tips है आईना यानिकी mirror के लिए इस topic से related अगर आपके कोई और questions या कोई दीज है या फिर आपको ये वीडियो suggestion देना चाते है तो प्लीज नीचे comment में लिखिए तब तक के लिए शुपास्तू and happy living